नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का MD Classes के यूट्यूब चैनल में। क्या हाल चाल है सभी के? आशा करते हैं कि सब शानदार, बढ़िया और जबरदस्त चल रहा होगा। तो बच्चों, आप सभी को पता है कि रेलवे में एलपी के फॉर्म भरना शुरुआत हो चुके हैं और लगातार आप सभी ने, कई सारे बच्चों ने फॉर्म को भर दिया होगा। लेकिन जो सबसे बड़ी चीज़ होती है वो फॉर्म हमारा फाइनली एक्सेप्ट हुआ है या नहीं हुआ, और जो रिजेक्शन होता है वो दो कारण ऐसे होते हैं सबसे बड़े, चाहे वो एसएससी की बात करेंगे, रेलवे की बात करेंगे, बैंकिंग की बात करेंगे या किसी भी अन्य परीक्षा की बात करेंगे, दो ऐसे कारण होते हैं जिसकी वजह से फॉर्म सबसे ज़्यादा रिजेक्ट होते हैं। और वो दो कारण है, सबसे पहले तो आपकी फोटो गलत तरीके से अपलोड होती है और दूसरा आपका सिग्नेचर। जो भी फॉर्म हम भर रहे होते हैं वो लाखों की संख्या में भरे जाते हैं और ये मैनुअली चेक नहीं होते हैं कि मैनुअली चलिए हम बच्चे का फोटो देखते हैं या उसका सिग्नेचर देखते हैं और उसको चलो कुछ हल्की फुल्की गलती है तो एक्सेप्ट कर लेते हैं। सारा चीज कंप्यूटर के तरीके से चेक करा जाता है, यानी कंप्यूटराइज चेक होता है वो। और उसमें अगर आपके अंदर जो भी गलतियां होती हैं, अगर साइज में कुछ भी एरर है, अगर फोटो के जो कहा गया उस चीज में कुछ भी एरर है, तो तुरंत ही फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया जाता है, क्योंकि मैनुअली ना होता है और कंप्यूटराइज जब होता तो थोड़ी सी भी एरर वहां पर नहीं रखी जाती है। अब जिन बच्चों ने फॉर्म को भरे लिया है उनके पास भी, और जो बच्चे फॉर्म को आगे भरने वाले हैं उनके पास भी मौके होंगे कि अपने फोटो को, सिग्नेचर को एक बार रिव्यू कर लीजिएगा, और अगर आपने इस तरीके से अपलोड नहीं करा होगा तो उसको इसी तरीके से अपलोड करिएगा। इस चीज को चेताया गया है रेलवे चेयरमैन के द्वारा भी। अब आपके पास मैं वो वीडियो दिखाता हूं जो लगभग दो मिनट की है। इस पूरी वीडियो को देखिएगा, फिर इस वीडियो के बाद हम बात करेंगे कि सबसे SAFE ZONE क्या हो सकता है अलग-अलग कैटेगरी के लिए, हम वहां से फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और आपके लिए जो भी चीजें होंगी वो करेंगे। इस वीडियो में हमें फोटो को कैसे देना है, हमें फॉर्म को कैसे अपलोड करना है, सारी चीजें आपको बताई गई हैं रेलवे चेयरमैन के द्वारा।
आप सभी रेल अभ्यर्थियों को नमस्कार। ये वीडियो आप ही लोगों के लिए बनाई जा रही है जिन्होंने रेलवे जॉब के लिए अप्लाई किया है। बताना चाहूँगा अपने अभ्यर्थियों को कि जब भी नोटिफिकेशन निकलता है तो फॉर्म कैसे भरना है, फॉर्म फिलअप करने से ही आपका एग्ज़ाम शुरू हो जाता है, वहीं से वो भी पार्ट है एग्ज़ाम देने का। तो बहुत से अभ्यर्थी बाद में बड़े हताश हो जाते हैं कि उनका फॉर्म रिजेक्ट हो गया। तो हम लोगों ने देखा, हम लोगों का अनुभव ये है विगत रिक्रूटमेंट्स में कि बहुत से पाँच परसेंट के करीब ऐसे एप्लीकेशंस रिजेक्ट हो जाते हैं जिनमें प्रॉपर ढंग से सिग्नेचर नहीं किया गया है या प्रॉपर ढंग से फ़ोटो नहीं लगाया गया है। बहुत से कैंडिडेट्स होते हैं जिनका और जो भी क्राइटेरिया है उसको फुलफिल करते हैं, उसमें उनका सर्टिफिकेट भी ठीक है, जो भी एज के लिए जो भी सर्टिफिकेट चाहिए वो सब ठीक है, लेकिन उन्होंने प्रॉपर ढंग से सिग्नेचर नहीं किया है या प्रॉपर फोटो नहीं लगाया है, उसकी वजह से ये कंप्यूटराइज्ड वे में वेरिफिकेशन होता है, स्क्रूटनी होती है तो रिजेक्ट हो जाता है। इसमें कोई ह्यूमन इंटरवेंशन नहीं होता है। लेकिन बहुत से कैंडिडेट्स हैं जो कैपिटल लेटर में अपना नाम लिख देते हैं सिग्नेचर के नाम पे, या बहुत से कैंडिडेट्स ऐसे होते हैं जो स्मॉल लेटर में ही लिखते हैं लेकिन डिसजॉइंटेड लेटर्स होते हैं, तो ऐसे सिग्नेचर एक्सेप्टेबल नहीं है, क्योंकि सिग्नेचर करना है जो इंस्ट्रक्शन है उसके हिसाब से रनिंग राइटिंग में करना है। ऐसे ही फोटोग्राफ्स, बहुत सारे बहुत सारे फोटोग्राफ्स होते हैं जो जिनका रिजोल्यूशन सही नहीं होता। रिजोल्यूशन सही होना चाहिए, ख़राब रिजोल्यूशन होने पे, स्पष्ट नहीं होने पे वो रिजेक्ट हो जाएंगे। ऐसे बहुत से कैंडिडेट्स होते हैं जो फुल बॉडी का अपना फोटोग्राफ दे देते हैं, या बहुत से ऐसे कैंडिडेट होते हैं, अभ्यर्थी होते हैं जो सेल्फी दे देते हैं, और ऐसे भी कैंडिडेट्स होते हैं जो ग्रुप में फोटोग्राफ्स दे देते हैं। वेरीफाई करना बड़ा मुश्किल होता है, और जैसा कि आप जानते हैं आइडेंटिटी और जेन्युइनिटी सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है किसी भी रिक्रूटमेंट प्रोसेस का। हमारी तरफ से अपील यही है कि फॉर्म भरते वक्त आप बहुत अलर्ट रहें, बहुत ध्यान से भरें, ताकि ये जो सुनहरा अवसर आपको मिला है उससे आप वंचित न रह जाएं। और जो भी बातें।
तो बच्चों, आप सभी ने देखा कि कैसे हमें अपनी फोटो को और कैसे हमें अपने सिग्नेचर को सही तरीके से अपलोड करना है जिससे हमारा फॉर्म रिजेक्ट ना हो पाए। और 5% को आपको परसेंटेज में देखने में कम लग रहा है, लेकिन अगर आप ये संख्या में देखेंगे तो एक बहुत बड़ी संख्या है जिनका फॉर्म रिजेक्ट होता है। एक बार ये समझ लीजिए कि फोटो में यहाँ पर जो आप फॉर्म भरेंगे उसमें आपको यहाँ समझाया भी गया है कि कैसी फोटो सही अपलोड होगी। कुछ बच्चे हिंदी लैंग्वेज को अच्छे से नहीं समझ पा रहे, उन्हें ये लग रहा है कि व्हाइट बैकग्राउंड में फोटो नहीं देनी है। फोटो को व्हाइट बैकग्राउंड में ही लगाना रखना है आपको, किसी और बैकग्राउंड में फोटो मत दीजिएगा, अदरवाइज फॉर्म एक्सेप्ट आपका नहीं हो सकता। यहां पर जैसे आपके पास बाकी, जैसे मानिए एक फोटो ये क्लियर नहीं है, बहुत ज्यादा पास फोटो खिंचा गई है, इसलिए फोटो आपके पास रिजेक्शन हो जाएगा। यहां पर साइड में एक कान नहीं दिख रहा है तो इस वजह से ये फोटो रिजेक्ट हो जाएगा। चश्मे आपको नहीं लगाने हैं, इस वजह से ये फोटो रिजेक्ट हो जाएगा। यहां सब कुछ सही है, बच्चे ने एकदम बीच में फोटो खिंचाई है, सब कुछ करा हुआ है, लेकिन जो बाल इनकी आंखों पर आ रहा है इस वजह से फॉर्म ये रिजेक्ट हो जाएगा। यहां पर बैकग्राउंड की वजह से हो जाएगा। और यहां पर भी आप देख सकते हैं कि सब कुछ ठीक लग रहा है, लेकिन फिर भी यहां पर जो फोटो है वो आपका वहां रिजेक्ट हो रहा होगा, क्लियर नहीं है, ब्लर फोटो है। इस वाले और इस वाले फोटो में आपको अंतर दिखेगा कि ये ब्लर फोटो है, शायद आपको वहां पर क्लियर ना दिख रहा होगा। चश्मे ऊपर भी नहीं लगाने हैं, टोपी नहीं लगानी है, कैप नहीं लगाना है, मुंह पर किसी तरीके की छाया ना आए, और ये सबसे सही फोटो है जो आपको अपलोड करना है। अब जैसे ये बैकग्राउंड आप देख सकते हैं, इस तरीके से फोटो को आपको अपलोड करना है। ये बैकग्राउंड व्हाइट है, बस आपको उसमें दिख रही है। यहां पर आपके पास लिखा भी है कि फोटो जो है क्लियर, एक बार जरा सारी चीजें आप यहां पर देख लीजिए कि फोटो आपको किस तरीके से अपलोड करनी है, कंप्लीट आपको इंस्ट्रक्शन वहां पर दिए गए हैं।
सबसे पहला कहा जा रहा है कि फोटो व्हाइट बैकग्राउंड में हो। साइज को बिल्कुल ध्यान रखिएगा, अगर आपको साइज कम या ज्यादा करने नहीं आता है तो आप गूगल पे सर्च करिएगा, आपको हजारों वेबसाइट मिल जाएंगी, या जो पिक्सल करके कई सारे ऐप आते हैं वहां से भी साइज आप कर सकते हैं। अगर आप वहां पे जाके अपने किसी भी साइबर कैफे पे फॉर्म को भरवा रहे होंगे तो इसी साइज में फॉर्म को भरवाइएगा, वो अपने आप फोटो को ले लेंगे वहां पर। जेपीजी फॉर्म में होना चाहिए, जेपीजी यही एक्सेप्ट भी होगा, पीडीएफ वगैरह नहीं होता। 30 से 70 केबी में आपकी फोटो होना चाहिए। कोई मोबाइल सेल्फी वगैरह ये सब रिजेक्ट हो सकता है, ये सब चीजें यहां पर लिखी गई हैं। इन केस आपका कैंडिडेट वियरिंग ग्लासेस, अगर आप ग्लासेस पहनने हो तो कंप्लीट विजिबल हो आपकी आंखें, इसीलिए कहा जाता है कि बिना ग्लासेस का ही फोटो अपलोड कर दो, वो सबसे बेटर होता है। क्योंकि कोई भी ग्लास होगी तो हो सकता है जब वो क्लिक करेंगे तो आपकी आंखों पर उस समय साइन आ जाएगा या आपकी आंखों में थोड़ी चमक आ जाएगी, इसलिए बिना ग्लासेस की फोटो अपलोड करना ही सबसे श्रेष्ठ माना जाएगा। अब सिग्नेचर जरा देख लीजिए कि सिग्नेचर रनिंग लेटर में होना चाहिए, ब्लॉक में नहीं होना चाहिए, यानी कैपिटल में नहीं होना चाहिए। जैसे मेरा नाम सत्यम है तो मैंने ऐसे अपना सत्यम लिख दिया जो अपने पास रनिंग लेटर में है कि भाई ये मेरा सिग्नेचर हो गया, जो मुझे हमेशा ध्यान भी रखना पड़ेगा जब भी सारी चीजें होंगी, और यहां पर भी सब कुछ आपके पास बताया गया है। सिग्नेचर जो होगा आपके खुद का होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि भाई हमारा है तो हमने क्या करा, दोस्त का भी सिग्नेचर कर दिया, वो नहीं आया हुआ था उसका भी कर दिया, वो नहीं आया हुआ था, बाद में फिर जाके गड़बड़ हो जाती है चीजें और हम फंस जाते हैं इन चीजों में। तो फॉर्म के रिजेक्शन का जो सबसे बड़ा कारण है फोटो और सिग्नेचर, इन दोनों को बिल्कुल ध्यान में रखिएगा, इसी से फॉर्म रिजेक्ट होते हैं। और बाकी सभी तो आपको ध्यान रखना ही रखना है कि सर्टिफिकेट कैसा होना चाहिए, सर्टिफिकेट नंबर कैसा होना चाहिए, उसमें गलती ना हो, अदरवाइज आप डीवी के समय इस चीज को लेकर परेशानी झेलेंगे। फोटो और सिग्नेचर गलती होगा तो तुरंत बाहर हो जाएंगे, बाकी सभी गलती होगा तो आपकी जो और मेहनत होगी वो भी बेकार हो जाएगी, क्योंकि आप पेपर तो दे देंगे लेकिन डीवी के समय पता चला कि आपने कुछ और नंबर डाला था, वहां पर आपके सर्टिफिकेट का नंबर कुछ और है, वो तुरंत बाहर कर देंगे। वो ये भी नहीं सुनेंगे कि आपने नंबर गलत क्यों डाला, आपने क्या करा क्या नहीं करा, वो तुरंत आपको वहां से बाहर कर देंगे। इसलिए सब कुछ बहुत सोच समझ के भरिएगा और जितना जल्दी हो पाए उतना जल्दी फॉर्म को भर लीजिए, क्योंकि 19 तारीख आखिरी है। 15 तारीख के बाद सर्वर पे इतना लोड होगा कि वेबसाइटें नहीं चलेंगी और आपको रात रात भर जगना पड़ेगा अपने फॉर्म को भरने के लिए। अब आते हैं, हम समझते हैं कि जनरल कैटेगरी वाला जितना भी बच्चा है उसके लिए सबसे safe zone क्या हो सकता है वैकेंसी वाइज। अब इस चीज की गारंटी ना मैं ले सकता हूं ना कोई और ले सकता है कि ये सबसे सेफ है, यानी यहां पर कट ऑफ कम जाएगी, ये चीज मैं नहीं कह सकता। यहां पर वैकेंसी ज्यादा है तो हो सकता है कट ऑफ थोड़ा कम दिखे, लेकिन बच्चों ने इतने ज्यादा वीडियो को प्यार दिया है। जब मैंने फॉर्म कैसे भरे और जो डॉक्यूमेंट है उसके लिए वीडियो बनाई थी, कुल मिला के 5 लाख से ज्यादा बच्चों ने वीडियो को देखा है। तो अब इस चीज की गारंटी तो नहीं ले सकते कि जिस जहां पर वैकेंसी ज्यादा है वहां पर फॉर्म कम पड़ेंगे, वैकेंसी ज्यादा है तो फॉर्म ज्यादा पड़ेंगे, कट ऑफ ज्यादा जाने के चांसेस होंगे, लेकिन फिर भी वहां पर आपके फाइट करने के भी चांसेस बढ़ेंगे। कई सारे ऐसे जोन है जहां पर ओबीसी के सिर्फ एक सीट है, अगर वहाँ पर 100 बच्चों ने भी अप्लाई कर दिया तो सोचो कितना कंपटीशन है फिर भी। लेकिन कई सारे ऐसे जगह हैं जहाँ पर वैकेंसीज 200, 300, 100 हैं, तो वहाँ पर थोड़ा फिर भी हमें फाइट करने में इजी लगेगा। माइंड हमारा पहले से तैयार होगा कि यार चलो यहाँ पर वैकेंसी ज्यादा है, मैंने थोड़ी मेहनत कर ली तो अच्छा हो जाएगा। और सिर्फ छप्पन सौ छियानवे भर्तियाँ जो आपके पास आई हैं, इसमें वही बच्चा सेलेक्ट हो पाएगा जिसने ईमानदारी से मेहनत करी होगी और जबरदस्त तरीके से तैयारी करा होगा, उसी का सिलेक्शन होगा। ये बात आपको अच्छे से पता है। अब आते हैं जनरल कैटेगरी की सबसे ज्यादा सीटें कहां कहां पर हैं, इस चीज को थोड़ा सा समझिएगा। सबसे पहला बिलासपुर। बिलासपुर वैसे भी इस बार सबसे ज्यादा वैकेंसी जहाँ पर है वो बिलासपुर ही है। बिलासपुर का एसईसीआर जो है आप दोनों ही डाल सकते हो रीजन, रीजन में आपको कोई दिक्कत नहीं है। जैसे आप आरआरबी बिलासपुर सेलेक्ट करेंगे तो आपको दोनों दिख जाएगा कि एसईसीआर है या दूसरा जो है वो है, तो आप दोनों पे क्लिक करेंगे दोनों भर सकते हैं। पहले एसईसीआर पे क्लिक कर दीजिएगा। यहां पर जनरल की चार सौ तिरासी सीट है, सबसे ज्यादा सीट जनरल की यहीं पर है। सोचो छप्पन सौ छियानवे वैकेंसी में पांच सौ तो यहीं पर है। इसके बाद सिकंदराबाद का एससीआर रीजन जहाँ पर दो सौ अट्ठाईस सीटें हैं। बेंगलोर का एक सौ छियासी सीट है, यहाँ पर अलग-अलग रीजन नहीं है। मुंबई में एक सौ उन्यासी सीट है और प्रयागराज का एनसीआर, यहाँ पे भी खूब फॉर्म पड़ेंगे, एक सौ तिरसठ सीट है जनरल कैटेगरी में। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और जिस समय आप फॉर्म को भरिएगा इस चीज को ध्यान में रखिएगा, या जो आप साइबर कैफे से फॉर्म भरा रहे हैं उनसे भी इस चीज को ध्यान में रखिएगा कि मुझे इस वाले जोन से अप्लाई करना है ताकि मेरा थोड़ा कहीं ना कहीं कंपटीशन जो है वो ज्यादा सीटों के साथ हो पाए, एक दो या दस में ना हो पाए। अब अगर मैं ओबीसी, क्योंकि ओबीसी के बच्चों की संख्या काफी ज्यादा होगी, ओबीसी से अप्लाई करूँगा तो बिलासपुर और सिकंदराबाद नंबर एक और नंबर दो पर होंगे, क्योंकि यहाँ पर जो है बहुत सारी वैकेंसीज हैं। मैंने पिछली बार जब आप, आपको वीडियो बनाई थी तो बताया तो बच्चा पहला दूसरा छोड़ के तीसरा वाला भर लेना, यहाँ भी मैं वही कहूँगा क्योंकि बिलासपुर से खूब फॉर्म पड़ेंगे, सिकंदराबाद से खूब फॉर्म पड़ेंगे, लेकिन बैंगलोर से थोड़ा कम हो सकता है, मुंबई से थोड़ा कम हो सकता है, प्रयागराज से तो होंगे ही होंगे, हिंदी भाषी क्षेत्र है, तो तीसरा चौथा में आप अप्लाई करोगे तो थोड़ा सा सेफ हो सकते हो। ये आप करके चल सकते हो, लेकिन इस चीज की गारंटी नहीं ले सकता क्योंकि फॉर्म मैंने बहुत सारी वीडियो देखी जहाँ पर यह चीज बताया जा रहा है कि अभी तक इतने फॉर्म पड़े, इतने फॉर्म पड़े, कोई भी ऑफिशियल डाटा नहीं है। फिर भी अगर हम रजिस्ट्रेशन नंबर और बाकी सभी के हिसाब से चलेंगे तो फॉर्म अच्छे खासे संख्या में भरे जा रहे हैं, जिसमें बिलासपुर, सिकंदराबाद पहले दूसरे नंबर पे ही चल रहा है जैसा एक्सपेक्टेशन था। लेकिन जो बच्चा तीसरे चौथे से अप्लाई करेगा थोड़ा अपने आप को SAFE ZONE में लेकर चल सकते हैं, बाकी इच्छा आपकी है बच्चों। ओबीसी में अगर देखेंगे तो बिलासपुर से 322 सीट है, जहाँ पर रीजन जो है वो एसईसी है। इसके अलावा सिकंदराबाद एससी रीजन माने आपके पास एक सौ इक्यावन सीट है, बेंगलोर से 127 सीट है और अहमदाबाद या भुवनेश्वर दोनों से ही बराबर सीट आपके पास है, पैंसठ पैंसठ है, आप दोनों में से किसी भी जगह पर अप्लाई कर सकते हैं। इस बार यह बताने में भी कष्ट हो रहा है कि सिर्फ इतनी सीटें, इतनी सीटें, पिछले बार तो हजारों की संख्या में हर जगह सीटें थी, चौसठ हजार से ज्यादा भर्तियाँ जो एएलपी और टेक्नीशियन को लेकर आई थी, बहुत शानदार रहा था।
अब एलपी और टेक्नीशियन वाले बच्चे फॉर्म को भरने के साथ प्रैक्टिस की बहुत जरूरी है, और प्रैक्टिस अगर हम सही तरीके से सही कंटेंट के साथ करेंगे तो शायद इस बार सिलेक्शन लेना आसान हो जाएगा और हमारे लिए चीजों को जब सही क्वेश्चन मिलेंगे तो पेपर में क्वेश्चन फंसेंगे भी फंसेंगे जब आप एक बेहतरीन और शानदार टीम के साथ पढ़ रहे होंगे। इसी चीज को देखते हुए कल से यानी कि 12 फरवरी से सोमवार से सुबह 9 बजे से हम लोग लेकर आ रहे हैं एएलपी के लिए भी और टेक्नीशियन के लिए भी यूट्यूब पर बिल्कुल फ्री में पायलट सीरीज। पायलट सीरीज का मेन मोटो ये है कि एक तो रेलवे की सबसे शानदार जो टीम हो सकती थी वो आपको दिया जाए, जो आपको हर जगह कमी मिल रहा है कि कहीं मैथ अच्छी है तो रीजनिंग नहीं अच्छा है, कहीं रीजनिंग अच्छा है तो जीएस नहीं मिल रहा है, जीएस अच्छा है तो आपके पास जो आपका बाकी साइंस है वो नहीं अच्छा है। ये आपको टीम दिया जाए जहां पर मैथ भी बेहतर हो, रीजनिंग भी हो, जीके जीएस भी हो, साइंस भी हो, सब कुछ एक जगह आपको मिलेगा। वो MD Classes अब आपकी जो सर्च है यहीं पर खत्म होगी। यहां पर हम 12 फरवरी से यानी कि सोमवार से कल से ही लेकर आ रहे हैं सुबह 9 बजे गणित की बिल्कुल फ्री में प्रैक्टिस सेट। आपने किसी भी पेड को ज्वाइन करा होगा, चाहे वो MD Classes का चालक बैच हो या कोई और भी हो, लेकिन प्रैक्टिस सबसे जरूरी है। प्रैक्टिस को हम मना कभी नहीं कर सकते कि नहीं मेरे पास पेड है मैं प्रैक्टिस नहीं करूंगा। पढ़ो कहीं से, प्रैक्टिस यहीं से जरूर कर लेना, क्योंकि यहां पर हम वो कंटेंट आपको बच्चों देने वाले हैं जो कि 2018 में, 2019 में, 2021 में, 2022 में सबसे ज्यादा क्वेश्चन एनटीपीसी ग्रुप डी में फंसे हुए हैं, ये आपको अच्छे से पता है। तो सुबह 9 बजे मैथ की क्लास होगी जो कि मैं लूंगा, 10 बजे साइंस की क्लास होगी, उसके बाद जीके जैसी क्लास एक दिन बाद शुरुआत होगी क्योंकि यूपीपी में यहां पर विजयश्री मैराथन है। रीजनिंग की क्लास दिन में 2 बजे कल से ही शुरुआत हो जाएगी। ये सबसे बेस्ट टीम आपको दे दिया है। सुबह 9 बजे 10 बजे बिल्कुल रेडी रहिएगा कॉपी किताब लेकर, और हर क्वेश्चंस के तरीके खुद सोचिएगा कि कैसे बना सकते हैं, कैसे चीजें कर सकते हैं, और जो भी पसंद आता जाएगा, जो भी नया मिलता जाएगा उसको नोट्स करते चलिएगा। आपके इस प्रैक्टिस सेट से बहुत फायदे होने वाले एग्जाम में यही गिफ्ट जो है बच्चों आपके लिए सबसे कामगर होगा। फॉर्म को सही से भरिए, वो पहला स्टेप होता है आपके सिलेक्शन का, और तुरंत तैयारी पे लग जाइए ताकि आप बेहतर रिजल्ट ले आ पाइए। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, थैंक यू सो मच।